नमस्कार, मैं हूं श्वेता माथिस। supreme court में जजों की नियुक्ति के लिए High Court के 5 जजों के नामों की सिफारिश की गई है। कलीजियम ने केंद्र सरकार को जो नाम भेजे हैं उनमें राजस्थान, मणिपुर, इलाहाबाद High Court के एक एक जज और पटना High Court के 2 जज शामिल हैं। अब ये जानना जरूरी है कि आखिर भारत में supreme court के जज की चयन प्रक्रिया क्या है, कैसे जज को नियुक्त किया जाता है और इसके लिए किन योग्यताओं का होना अनिवार्य है। इसे जानने के लिए सबसे पहले एक नजर डाल लेते हैं supreme court के इतिहास पर।
26 जनवरी 1950 को संविधान लागू होने के 2 दिन बाद 28 जनवरी 1950 को supreme court बनाया गया। इससे पहले इसे फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया कहा जाता था, जो 1 अक्टूबर 1937 को अस्तित्व में आया था। संविधान के अनुच्छेद 141 के तहत supreme court द्वारा घोषित कानून भारत की सीमा के भीतर सभी न्यायालयों पर बाध्यकारी होगा। ये संविधान की व्याख्या करने और राष्ट्रीय कानून के प्रेक्षों का निर्णय लेने के लिए अंतिम न्यायिक प्राधिकरण है।
ये तो हमने जाना कि आखिर भारत का सर्वोच्च न्यायालय कैसे अस्तित्व में आया। अब आइए समझते हैं कि देश के सर्वोच्च न्यायालय के जज की नियुक्ति या चयन की प्रक्रिया क्या है।
संविधान में अनुच्छेद 124(2) में supreme court के जजों की नियुक्ति के बारे में प्रावधान है। इसके मुताबिक supreme court के जजों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा supreme court के कलीजियम के परामर्श पर की जाती है। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का परामर्श इस नियुक्ति में अहम माना जाता है।
तो मुख्यतः कोलिजियम भी supreme court के जजों की नियुक्ति का एक अहम हिस्सा है, लेकिन कलीजियम कैसे काम करती है ये जानना भी जरूरी है।
supreme court कोलिजियम का नेतृत्व सीजीआई द्वारा किया जाता है और इसमें न्यायालय के 4 अन्य सीनियर जज शामिल होते हैं। कोलिजियम की सिफारिश मानना सरकार के लिए जरूरी होता है। High Court और supreme court में न्यायाधीशों के तबादलों का फैसला भी कोलिजियम ही करती है। इसके अलावा उच्च न्यायालय के कौन से जज पदोन्नत होकर supreme court जाएंगे, ये फैसला भी कोलिजियम ही करती है। सरकार एक बार किसी एक या अधिक नामों को पुनर्विचार करने के लिए कोलिजियम के पास वापस भेज सकती है, लेकिन अगर कोलिजियम दोबारा नाम भेजती है तो इस सिफारिश को मानना ही पड़ेगा।
supreme court के न्यायाधीश के रूप में नियुक्त होने के लिए व्यक्ति को भारत का नागरिक होना चाहिए और कम से कम 5 साल के लिए एक उच्च न्यायालय या दो या दो से अधिक उच्च न्यायालयों का न्यायाधीश होना चाहिए। या एक वकील के तौर पर कम से कम 10 वर्षों के लिए एक उच्च न्यायालय या दो या अधिक ऐसे न्यायालयों के एक प्रतिष्ठित ज्यूरिस्ट यानी वकील होना चाहिए। अभी के लिए इस वीडियो में मेरे साथ इतना ही। ऐसी ही और वीडियोस को देखने के लिए आप बने रहिए Zee News के साथ।